मेरे इस प्यारे साथियों, आप सभी का हमारे चैनल Fitter Fighter पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि 2023 की Npcil की वैकेंसी आई हुई है, जो आपको सामने दिख रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, आप लोग देख लीजिए, इस पर मैं अंडरलाइन करके दिखा देता हूँ। ये वैकेंसी आई हुई है Npcil ITI या ट्वेल्थ पास के लिए वैकेंसी जो 2023 में अभी आई हुई है। तो इसके बारे में हम पूरा सब बताएंगे, कैसे आपको अप्लाई करना है, इसमें क्या मांगा गया है, किसकी कितनी पोस्ट है, ये सारी बात मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो इसको हम बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे। तो आप लोग जो भी इस पर अप्लाई करना चाहते हैं Npcil में, वो हमारे इस वीडियो को पूरा देखें और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि चैनल हमारे जो permanent job होते हैं या जो अप्रेंटिस की जॉब होती है उससे रिलेटेड जानकारी अपलोड करता रहता है। तो देखिए, मैं इसको सबसे पहले इस पर पहुंच जाता हूं। देखिए, सबसे पहले हमें क्या डालना है इस पर गूगल पर जा कर के। देखिए, मैंने गूगल पर क्या डाला है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। गूगल पर सबसे पहले आपको डालना है Npcil iti recruitment 2023, जो मैंने आपको सामने दिखा दिया है। जैसे ही आप ये डालोगे तो इसमें एक पेज खुल जाएगा Npcil recruitment 2023। जैसे ये ये खुला हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ये खुल जाएगा Npcil recruitment 2023 government job. तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपके सामने ये पेज खुल करके आ जाएगा। अब इसमें देखिए लिखा हुआ है, ये कहाँ का है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये सब कुछ लिखा हुआ है nuclear power corporation of India limited, जो Npcil का फुल फॉर्म है, nuclear power corporation of India limited. ये कहाँ का है, देखिए नीचे लिखा हुआ है जिस पे मैं सर्किल कर रहा हूँ, तारापुर महाराष्ट्र। यानी ये साइट कहाँ पर है Npcil की, तारापुर जगह पे महाराष्ट्र में है। और ये परमानेंट permanent job है। देखिए इसमें लिखा हुआ है टेक्नीशियन की भर्ती है। हम इसको नीचे ले चलते हैं और किसकी कितनी वैकेंसी है। देखिए ये पूरा जो वो है उनका चार्ट, जो वैकेंसी का चार्ट है वो पूरा दिखा देता हूँ। देखिए नर्स, एक नंबर पर नर्स दिया गया है। नर्स की पोस्ट इसमें कितनी पोस्ट है, टोटल 25 पोस्ट इसमें दिखाई गई है नर्स के लिए। इसमें दिया गया है देखिए E S C S T O B C E W S others general, total मिला के इसमें 25 पोस्ट इसमें हैं। और एक इसमें पी डब्ल्यू बी डी की जो है, जो अदर्स कोटा होता है उसके लिए एक है, तो टोटल 26 पोस्ट इसमें दी गई हैं। इसके बाद है इसमें पैथोलॉजिकल जो लैब होती है, जो जहाँ पर पैथोलॉजी यानी कि जो जांच होती है, ब्लड की जांच, या उनका जो अस्पताल होगा, हॉस्पिटल होगा, उसके लिए दो वैकेंसी आई हुई है। और पी डब्ल्यू बी डी का मिला के ये तीन वैकेंसी हो गई इसमें। इसके बाद इसमें फार्मासिस्ट की वैकेंसी है तीसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे मैं आपको दिखा देता हूँ, थर्ड नंबर पे फार्मासिस्ट, ये पूरी दिखा देता हूँ आप लोगों को।
ये तीसरे नंबर पे जो है फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, फार्मासिस्ट वाली, तो इसमें टोटल जो है चार वैकेंसी इसमें दी गई हैं। इसके बाद स्टिपेंडरी ट्रेनी ट्रेनी जो डेंटल, इसमें लिखा हुआ डेंटल टेक्नीशियन मैकेनिक, इसका दिया गया है ये, तो इसकी एक वैकेंसी है। इसके बाद और आगे हम चलते हैं, इसमें देखिए एक्सरे टेक्नीशियन जो एक्सरा करता है व्यक्ति, उनका हॉस्पिटल होता है Npcil वालों का, जैसे बीएचएल का हॉस्पिटल होता है, एनटीपीसी का हॉस्पिटल होता है, तो एक्सरा टेक्नीशियन की एक जगह है इसमें। इसके बाद नीचे जो आईटीआई वाली मेन वैकेंसी वो है स्टीपेंड ट्रेनी टेक्नीशियन। देखिए ये जो छः नंबर में जो वैकेंसी दी गई है, सिक्स नंबर पे जो वैकेंसी दी गई जिसमें मैं टिक लगा देता हूँ, ये छः नंबर की वैकेंसी जो है इसमें आईटीआई मांगा गया है। इसमें फिटर की देखिए, इसमें प्लांट ऑपरेटर की थर्टी फोर पोस्ट है, फिटर की थर्टी फोर पोस्ट है, टर्नर की चार जगह है, इसके बाद इलेक्ट्रीशियन की छब्बीस जगह है। ये बहुत ही अच्छा मौका है आईटीआई वालों के लिए। मैकेनिक की है, वायरमैन की है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की है, तो ये टोटल मिला करके टोटल एक सौ सैंतीस जगह है। और इसमें ओबीसी की उन्नीस जगह है और पीडब्ल्यूबीडी की मिला के ये पूरी एक सौ अंठावन जगह है। तो इतनी एक सौ अंठावन जगह का मौका आपको पहली बार मिल रहा है दो हज़ार तेईस में, तो इस फॉर्म को फिलअप करें। हम बताएंगे कैसे क्या आपको इसको फिलअप करना है, ये आगे बढ़ते हैं अभी हम। देखिए इसमें अपन को ये ये देखिए ये अनाउंसमेंट कब हुआ है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये अनाउंसमेंट की डेट देखिए दिखाई गई है, ये आठ फरवरी दो हज़ार तेईस, आठ फरवरी दो हज़ार तेईस दस बजे will be will be open in twenty eight February दो हज़ार तेईस, यानी कि ये जो जॉब है ये आठ फरवरी यानी आज से दो हज़ार तेईस से इसको आप ऑनलाइन कर सकते हैं। और ऑनलाइन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा आठ फरवरी आज से, इसके लिए देखिए ये ये वेबसाइट इसकी दी गई है, मैं इसकी वेबसाइट को नीचे लिख देता हूँ आपको कौन सी वेबसाइट डालना है, किससे आपको फॉर्म भरना है। डब्ल्यू डब्ल्यू तीन बार डालना है आपको, डॉट रखना है, फिर Npcil लिखना है, N P C I L, N P C I L लिखना है। इसके बाद कैरियर लिखना है, Npcil लिखने के बाद C A R double E R S careers dot com. ये ये जो इसमें मैंने गोला किया है, मैं आपको गोला करके बता देता हूँ। देखिए ये गोला किया हुआ है, मैं इसको जूम करके दिखा देता हूँ। ये गोले को देखिए, ये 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 देखिए इस पर मैं गोला करके आपको दिखा देता हूँ। N P W W W N P C I L careers dot com dot co dot in, dot com मैंने बोल दिया था, डॉट को डॉट इन, ये मैंने जिस पर ये मैंने गोला किया है, इस पर जाके आप ऑनलाइन करेंगे। कब से ऑनलाइन करेंगे मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कब से आपको ऑनलाइन करना है और कब तक इसकी लास्ट डेट होगी। मैं आपको इसको एक बार स्क्रीन पर लिख देता हूँ। इसकी जो ऑनलाइन की डेट होगी वो मैं आपको बताता हूँ।
आठ फरवरी यानी आज से आठ फरवरी 2023 से इसको आप 10 बजे से 10 ए एम से 10 ए एम से आप इसको ऑनलाइन कर सकते हो। और इसका लास्ट डेट होगी, लास्ट डेट इसमें अभी लिखी हुई थी, मैं अभी अभी बता देता हूँ आपको। अभी मैंने यहीं से इसको अंडरलाइन करके अभी दिखाया था, इसको मैं थोड़ा जूम इन करके दिखा देता हूँ आपको। ये लिखा है ट्वेंटी एट फरवरी, दस आठ फरवरी से लेकर के आपको ट्वेंटी एट फरवरी के लास्ट तक आपको फॉर्म भरना है, यानी ट्वेंटी नाइन फरवरी को आपको फॉर्म नहीं भरा जाएगा। आठ फरवरी से स्टार्ट होगा और ट्वेंटी एट फरवरी यानी बीस दिन का टाइम है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब हम और आगे चलते हैं, इसमें कैसा क्या होगा सब दिखा देते हैं आप लोगों को। देखिए ये लिखा गया है Npcil recruitment, देखिए लिखा Npcil recruitment 2023, बिल्कुल सही बात है। फ्रेशर्स की भर्ती है, यानी इसमें कोई एक्सपीरियंस का कोई मतलब नहीं है। आप लोग ये सोच रहे हो कि इसमें देखिए फ्रेशर्स भर्ती होगी। स्टीपेंडरी ट्रेनिंग जो टेक्नीशियन मैंने अभी बोला आईटीआई वालों के लिए ये वैकेंसी है। एक सौ अंठावन पोस्ट है, कैटेगरी इनकी टू रहेगी यानी सेकंड ग्रेड की रहेगी और लास्ट डेट इसकी अट्ठाईस फरवरी रहेगी। तो आप लोग इस फॉर्म को जल्दी जल्दी भरें। इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कौन सा organisation, nuclear power corporation of India limited Npcil। ये बहुत ही गवर्नमेंट अच्छी जॉब है, इसमें अच्छा पे, पेमेंट मिलता है और पेपर भी बहुत अच्छा आता है। पेपर से रिलेटेड जो भी जानकारी मेरे पास आएगी मैं आप लोगों तक ज़रूर पहुंचाऊंगा, इसलिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। इसके बारे में थोड़ा लिखा गया है कि 21 न्यूक्लियर रिएक्टर ऑपरेटिंग ये लोकेशन, यानी इस लोकेशन में 21 रिएक्टर जो है लगे हुए हैं न्यूक्लियर के, उससे अपन को मतलब नहीं। अभी जो मैंने आपको साइट बताई थी वो ये है, ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट ये है W W N P C I L N I C dot in. ये हमारा जहाँ पर वो प्लांट लगा हुआ है उसकी वेबसाइट है, लेकिन इससे फॉर्म नहीं भरा जाएगा। फॉर्म जो मैंने अभी बताया था वो बताया था W W W N P C I L career dot co dot in, N P C I L career C A R double E R career dot co dot in, इससे फॉर्म भरा जाएगा। और ये जो वेबसाइट लिखी हुई है, ये वेबसाइट ये वेबसाइट उस ऑर्गेनाइजेशन की लिखी जहाँ पर आपको पोस्टिंग मिलेगी। इसके बाद इसकी जो श्रेणी दी गई है, ये श्रेणी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। जो आईटीआई वालों के लिए है वो ये है, आईटीआई वालों के लिए स्टीपें स्टीपेंडरी ट्रेनिंग टेक्नीशियन कैटेगरी टू, ये आईटीआई वालों के लिए है और इसमें हॉस्पिटल की सारी जगह थी। तारापुर महाराष्ट्र में रहेंगे। इसका बेसिक सैलरी देख इक्कीस हज़ार सात सौ है, लेकिन इसमें जब डीए ये सब मिला करके ये पचास हज़ार के आसपास इसकी सैलरी बन जाती है। महंगाई भत्ता, डीजल पेट्रोल जो भी है सब मिला करके पचास हज़ार के आसपास इसको पेमेंट मिल जाएगी। इसके बाद ये ये जो है जो वैकेंसी है उसके बारे में बताया गया है। ट्रेनिंग टेक्नीशियन जो है उसके लिए कैटेगरी टू प्लांट ऑपरेटर, तो इसके लिए क्या क्या मांगा गया देखिए, टेंथ प्लस टू यदि आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से हैं और आपके मिनिमम पचास परसेंट मार्क है तो आप इसमें ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो प्लांट ऑपरेटर होगा उसके लिए उसमें आईटीआई नहीं मांगी गई है, आपको टेंथ प्लस टू यानी आप ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप प्लांट ऑपरेटर केवल ये वाला फॉर्म भर सकते हैं। आप प्लांट ऑपरेटर का आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में यानी मैथ साइड से पचास परसेंट मार्क होनी चाहिए, पचास परसेंट से कम होंगे तो नहीं भर पाओगे। दूसरा है जिसमें आईटीआई मांगी गई है वो है मेंटेनर वाला। ये मेंटेनर वाला है, इसमें आईटीआई कंपलसरी है क्योंकि इसको मेंटेनेंस करना पड़ेगा। तो इसके लिए ITI fitter, electrician, turner, welder, R A C, machining, instrument mechanic, machinist, wireman, A electronic, इसकी सबकी पोस्ट अलग अलग हैं जो मैंने अभी पिछले जो आगे अभी समझाया उसी वीडियो में समझा चुका हूँ। इसकी टोटल पोस्ट कितनी है? टोटल वन फिफ्टी एट पोस्ट है इसमें। जो प्लांट ऑपरेटर में है उसमें ट्वेल्थ मांगी गई है, मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ। इसके बाद ये पोस्ट जो मैंने उधर आपको लिस्ट में दिखाई थी, ये पोस्ट आप फिर से देख लीजिए। फिटर की थर्टी फोर है, इलेक्ट्रीशियन छब्बीस है, टर्नर चार है, वेल्डर पंद्रह है, आर ए सी मशीन की तीन है, इंस्ट्रूमेंट ग्यारह है, मशीनिस्ट की चार है, वायरमैन दस है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ग्यारह है, प्लम्बर की एक है, कारपेंटर की दो है और मेंशन, मेंशन जो मकान बनाने वाले रहते हैं या जो सीमेंट का काम करते हैं उसको मेंशन कहा जाता है, तो उसकी ये वैकेंसी है। इसके बाद एक इंफॉर्मेशन डॉट कॉम टेक्नोलॉजी की इसकी दो पोस्ट इसमें ये दिखाई गई है लास्ट नंबर पर। एज अठारह से चौबीस साल है और रिलैक्सेशन जरूर मिलेगा इसमें। कैसे रिलैक्सेशन मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यदि चौबीस साल के आप हो गए हो, यदि एस सी एस टी से हैं तो आपका हो जाएगा चौबीस प्लस पाँच यानी उनतीस साल हो जाएगा। अगर आप ओ बी सी के हैं तो चौबीस प्लस तीन सत्ताईस हो जाएगा। और पी डब्ल्यू बी डी, ठीक है, जो हैंडीकैप्टर रहते हैं तो फिजिकली जो रहते हैं उनके लिए दस साल का है तो चौंतीस साल तक वो भर सकते हैं। यानी इसमें एज का काफ़ी अच्छा मतलब कॉम्बिनेशन है, यानी कम ही एज पर आप लोगों को इसमें चांस दिया गया है। तो जो फ्रेशर्स हैं, नए बच्चों उनको उनको रिक्वायरमेंट के लिए किया गया है, लेकिन आप भी जो भी इस एज के अंडर में आ रहे हैं वो भी को फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें इसका जो ये मेन चीज़ है, इसका जो प्रोसेस क्या होगा, पहले रिटन एग्जाम होगा, ठीक है। रिटन एग्जाम जो है पहले प्राइमरी टेस्ट होगा। प्राइमरी टेस्ट जो होता है उसमें जो फिफ्टी नंबर का आता है, पिछली बार जो आया था। इसके बाद एडवांस टेस्ट होगा एक, इसमें मेरिट जो है एडवांस टेस्ट के आधार पर बनती है। और इसके बाद जो भी इसकी जानकारी मिलेगी सब मैं बताऊंगा। इसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें आपको जॉब बनाना पड़ेगा। जॉब बनाने के लिए जैसे टी फिटिंग है, फिटर के लिए टी फिटिंग, एल फिटिंग जो भी है, आपको बाद में ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा जिसमें हेक्सा चलाना पड़ेगा, ड्रिल चलाना पड़ेगा, वो स्किल टेस्ट होता है। यानी इसमें तीन एग्जाम होंगे। पहला होगा प्राइमरी एग्जाम, प्री एग्जाम होगा, इसको आपको पासिंग करना पड़ेगा पहला एग्जाम। फिर इसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें थ्योरी आएगी, दूसरे नंबर पे थ्योरी का टेस्ट होता है।
थ्योरी इसमें बहुत ही अच्छी आती है। पहले वाले एग्जाम में मैथ साइंस आती है, मैथ साइंस रीजनिंग वगैरह आती है पहले वाले में। दूसरे वाले में ट्रेड थ्योरी आती है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तीसरे वाले में आपको जॉब बनाना पड़ेगा। यदि आप मशीनिस्ट के हो तो आपको लेथ मशीन, टर्नर मशीन चलाना पड़ेगी। फिटर वाले हो तो आपको टी फिटिंग बनाना पड़ेगी, एल फिटिंग बनाना पड़ेगी, भी ग्रुप बनाना पड़ेगा हेक्सा से फाइल से घिसकर। यदि आप इलेक्ट्रीशियन हैं तो आपको मोटर वाइंडिंग है या आपको कोई वायर कनेक्शन है, ये सब करना पड़ेंगे। तो इससे रिलेटेड यदि कोई जानकारी मेरे पास आएगी तो मैं आप तक ज़रूर पहुँचाऊँगा। ये उसकी डेट के बारे में दिखाया गया है। देखिए आठ फरवरी ओपनिंग है, यानी आज से आप फॉर्म भर सकते हैं। क्लोजिंग डेट इसकी अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस को, तो इससे पहले आप फॉर्म भरें, ध्यान रखें। इसके बाद एज के लिए दिखा दिखाया गया है ये ये how to apply, sorry how to apply दिया, कैसे आप अप्लाई करेंगे। तो देखिए नोटिफिकेशन आपको पढ़ना है तो आप इस पर जाके नोटिफिकेशन पढ़ेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा। और यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक पे लिंक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैं जैसे देख लिए, मैं आप लोगों को एक थोड़ा आगे दिखा के फिर बंद करता हूँ। इसके बाद देखिए ये तो सब ये पूरी जानकारी मैंने आपको बता दी। अब मैं इस पर क्लिक करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि नोटिफिकेशन कैसे मिलेगा। ये मैंने क्लिक कर दिया इस पर, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखिए ये नोटिफिकेशन खुल गया है उसी का जो मैं आप लोगों को दिखा रहा था। देखिए ये पूरा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, जैसी वैकेंसी मैं आप लोगों को सब दिखा रहा हूँ। ये पूरा आप अच्छे से पढ़ लीजिए कैसे क्या इसमें आएगा सब। देखिए फीटर टर्नर ये सब दिख रहा होगा आप लोगों को। ये आप लोग भी ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इसमें वेतन पेमेंट, देखिए इसमें जो मैंने आप लोगों को बताया था वो ही वही पेमेंट इसमें भी लिखा हुआ है। मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ पूरा सब पूरा लिखा हुआ है, आप लोग आराम से इसको पढ़ लीजिए पूरा सब कुछ। इसमें हाइट वगैरह जो दी गई है उसको भी आप पढ़ लीजिए सब। मैं आप नीचे बढ़ता हूँ। ये सब जो भी योग्यताएं हैं सब जो मैंने अभी अभी शॉर्ट में थोड़ी थोड़ी बताई वही सब इसमें लिखा हुआ है। देखिए ये लिखा हुआ है इसमें जो मैंने अभी अभी बताया था कि पहले लिखित एग्जाम होगा, फिर आपका कंप्यूटर यानी फाइनल एग्जाम होगा। देखिए स्टेज वन, ये ये लिखा हुआ है स्टेज वन। आप लोगों को ये मैं मेरे को दिखाना था इसलिए मैं गया। देखिए चरण वन में प्रारंभिक परीक्षा होगी, एक घंटे की होगी। देखिए इसमें एक घंटा लिखा हुआ है। दूसरी परीक्षा कितने की वो दो घंटे की होगी, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा में अभी तो शॉर्ट लिस्ट करने के लिए एक छटनी परीक्षा होगी, यानी प्रारंभिक जो परीक्षा हो रही है वो केवल छटनी करने के लिए है, उसकी कोई मेरिट नहीं बनाई जाएगी। उससे छटनी परीक्षा का प्रारूप कॉमन होगा। ये सब की यानी जो प्रारंभिक परीक्षा है, जो प्री का वन एग्जाम है, एग्जाम नंबर वन यानी जो पहला एग्जाम होगा, ये सभी ट्रेडों का एक जैसा होगा, चाहे वो फिटर हो, टर्नर हो, मशीनिस्ट हो, वेल्डर हो, क्योंकि मैथ तो सभी के लिए एक समान होती है, सबका सेम पेपर होगा। और जो दूसरे नंबर का जो पेपर होगा, वो दूसरे नंबर का पेपर जो दो घंटे का होगा, उसमें आएगा अपना स्किल टेस्ट का आएगा। हम पहले वाले का एक और चीज़ बता देते हैं, इसमें क्या क्या आएगा। देखिए इसमें ये लिखा हुआ है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी ये है, इसी से आप अभी से लग जाइए। देखिए 20 नंबर की इसमें देखिए गणित आएगी जो सबका कॉमन आएगा, कोई भी किसी स्टेट का हो। दूसरे नंबर पर साइंस आएगी, 20 नंबर की आएगी, और फिर आएगी जनरल अवेयरनेस, मतलब जी के जो, जो सॉरी रीजनिंग आएगी। जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस मतलब जनरल अवेयरनेस मतलब जी के। देखिए ये गणित है, ये साइंस है, ये जी के है, तो तीनों मिला के ये 50 नंबर का टेस्ट होगा। जनरल अवेयरनेस मतलब जी के होता है, सॉरी दोस्तों। तो 50 नंबर का टेस्ट होगा, आपको एक घंटे में देना पड़ेगा। और इससे मेरिट यानी मेरिट नहीं बनेगी, इससे इससे केवल और केवल जो भीड़ होती है, भीड़ की छटनी की जाएगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पेपर देने जाएंगे। इसके लिए इन इतने सारे बच्चों को सेकंड पेपर देना दिलाना संभव नहीं है, क्योंकि पेपर दिलाने में बहुत ज़्यादा खर्च आता है। इसीलिए पहले पेपर को दिला करके उसके भीड़ से छटनी की जाएगी, कुछ बच्चों को निकाला जाएगा, उन बच्चों के द्वारा सेकंड पेपर करवाया जाएगा, ठीक है ना। और इसमें देखिए एक नीचे एक बात और लिखी गई है कि प्रत्येक सही उत्तर के तीन अंक प्राप्त होंगे और एक गलत होने पर एक अंक उनका काटा जाएगा। यानी कि सही क्वेश्चन होने पर जो हमारा एग्जाम वन होगा, उस वन एग्जाम होने में तीन नंबर मिलेंगे सही क्वेश्चन होने पर, और गलत होने पर एक अंक आपका काटा जाएगा, यानी निगेटिव मार्किंग इसमें होगी। हम आगे बढ़ते हैं दूसरे एग्जाम के लिए। अब देखिए इसमें पासिंग मार्क कितनी है, पासिंग मार्क हम आप लोगों को दिखा देते हैं। देखिए इसमें अर्हता मानक नियमानुसार होगी, जैसे सामान्य अनारक्षित वर्ग के लिए चालीस परसेंट अंक आना चाहिए इसमें जो मेरिट में आने के लिए, अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के लिए ये तीस परसेंट अंक आना चाहिए, S C S T O B C के लिए तीस परसेंट नंबर चाहिए, और पिछड़ा अन्य अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए उसके लिए हमें देखिए ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस परसेंट से mark candidate belong to S C S T O B C, देखिए इसमें लिखा हुआ है ये चरण तीन के लिए बाहर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये इतने नंबर आना चाहिए, चालीस परसेंट तो तीस परसेंट। ये S C S T O B C के लिए बीस परसेंट से कम अंक पाने पर, इसमें लिखा है देखिए बीस परसेंट से कम अंक पाने पर उनको बाहर कर दिया जाएगा। तो ये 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 लिस्ट को अच्छे से आप पढ़ लीजिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये नंबर यानी आपको चालीस परसेंट लेके चलिए, यानी आपको पचास नंबर का जो पेपर होगा, पचास नंबर के पेपर में चालीस परसेंट मार्क्स यानी कि आपको बीस नंबर से ज़्यादा लाना पड़ेंगे। यदि आप बीस नंबर से कम लाओगे तो आप इसमें पास नहीं होगे। तो इसलिए अभी से आप गणित, साइंस और जनरल अवेयरनेस पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। अब जो दूसरा पेपर होगा वो पेपर देखिए, इस पेपर को मैंने बोला था कि ये ट्रेड से रिलेटेड होगा। इसमें दूसरे पेपर में पूरी ट्रेड आएगी, तो इसमें सबका पेपर अलग अलग होगा, फिटर का अलग होगा। देखिए दूसरा एडवांस परीक्षा दो घंटे की होगी और इसमें ट्रेड से संबंधित परीक्षा में आएगा। फिटर वालों के लिए फिटर होगा, इलेक्ट्रीशियन वाले इलेक्ट्रीशियन आएगा, टर्नर वालों के लिए टर्नर आएगा। तो इसलिए ध्यान रखें आप दोनों पेपर की तैयारी करें अच्छे से।
इसमें भी ऑप्शनल क्वेश्चन आपका होगा पेपर, इसमें पचास प्रश्न होंगे और वही तीन नंबर मिलेंगे, एक क्वेश्चन के तीन नंबर मिलेंगे और गलत होने पर एक नंबर कट जाएगा। तो आप लोगों को ये चीज़ का ध्यान रखना है। अब आगे बढ़ें अपन। अब देखिए इसमें, अब इसमें क्या मार्क्स रहेंगे तो वो मार्क्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सामान्य वर्ग के लिए तीस परसेंट मार्क लिखे गए हैं। S C S T O B C के लिए देखिए ये लिखा हुआ है बीस परसेंट मार्क लिखे गए, यानी दूसरे टेस्ट में बीस परसेंट से कम अंक आने पर उनको बाहर कर दिया जाएगा। यानी बीस परसेंट से, यानी जिसके तीस परसेंट दिए गए हैं तो तीस परसेंट से यदि कम आते हैं तो उनको बाहर कर दिया जाएगा सामान्य वालों को। और जे एस सी एस टी और ओ बी सी वालों के यदि बीस परसेंट से कम नंबर आते हैं तो उनको बाहर कर दिया जाएगा, यानी उनको स्किल टेस्ट में नहीं लिया जाएगा। और इसके अलावा यदि कोई दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगा। यदि यही नंबर आपके आ जाते हैं तो तीसरा स्टेज जो होगा वो होगा आपका स्किल टेस्ट का। स्किल टेस्ट जो होता है इसमें जॉब बनवाया जाता है आपसे, ठीक है ना। अब ये कौशल परीक्षा जो है, ये कौशल परीक्षा प्रशिक्षु टेक्नीशियन प्लांट ऑपरेटर के लिए लागू, यानी जो प्लांट ऑपरेटर होता है उसके लिए ये लागू नहीं होगी, जो नॉर्मल टेक्नीशियन था उसके लिए लागू होगी, ठीक है ना। और जो शॉर्ट लिस्ट बनेगी इसमें एक पॉइंट ये भी लिखा हुआ है जिसमें जो शॉर्ट लिस्ट बनेगी वो किसके आधार पर बनेगी मैं बता देता हूँ आप लोग। देखिए, चरण टू के पश्चात तैयार की गई योग्यता क्रम सूची के आधार पर प्रत्येक ट्रेड के अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। यानी पहला वाला जो टेस्ट था प्रीमियर प्री वन, प्री वन का कोई मतलब नहीं है, वो केवल ओनली पासिंग मार्क के लिए है। प्री वन जो है केवल पासिंग मार्क के लिए है, आपको चालीस परसेंट तीस परसेंट जो जिस कैटेगरी में है उसके लिए करना है। दूसरे से मेरिट बनेगी दूसरे टेस्ट जिसमें थ्योरी आ रही है। इसके बाद आप जो तीसरा टेस्ट होगा उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन कैसे होगा देखिए मैं बता देता हूँ। एक पद के लिए पांच उम्मीदवारों को लिया जाएगा, यानी आपको जो हमारा दूसरा टेस्ट होगा उसकी जो स्किल टेस्ट के लिए जाएंगे उसमें एक पद के लिए पांच उम्मीदवार लिए जाएंगे। पांच में से फिर स्किल टेस्ट में चार को बाहर कर दिया जाएगा, एक को लिया जाएगा। तो इसीलिए ये बहुत ही मतलब टफ एग्जाम होने वाला है, तो आप अभी से तैयारी में लग जाइए। तो इसके अलावा मैंने जो भी जानकारी थी वो दे दी है। फॉर्म को जल्दी जल्दी भरें और पढ़ाई में लग जाएं। कोई भी डाउट हो आप हमें बताएं, आप अपना बड़ा भाई समझ के, छोटा भाई समझ के आप हमें कोई भी समस्या हो फॉर्म भरने में, कोई भी इसमें डाउट ना क्लियर हो रहा हो या मैंने साफ ना बोला हो, साफ ना समझाया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और यदि आप नए हों तो चैनल Fitter Fighter को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यह हकीकत बात बताता है, सही बात बताता है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।